हेलो फ्रेंड्स, Apna Medical Tips के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं candiforce 200 capsule के बारे में कि ये क्यों लिया जाता है, क्या काम करता है, कैसे यूज करें, क्या इसके फ़ायदे हैं और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट है। तो पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो के आखिरी तक बने रहें ताकि समझ में आ सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फ्रेंड्स, candiforce 200 mg capsule को इस्तेमाल दांत खाद खुजली fungal infection में चलाया जाता है। अगर आपको फंगल जैसी प्रॉब्लम है या दांत खाद जैसी प्रॉब्लम है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मैनकाइंड कंपनी बनाती है, जो कि एक स्ट्रिप में सात कैप्सूल आता है और इसका एम आर पी एक सौ तिरपन रुपये सैंतालीस पैसा है, जो कि आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। और इसमें जो कंपोजिशन है itraconazole 200 mg। चलिए अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। अगर आपको फंगल जैसी प्रॉब्लम है तो आप एक कैप्सूल रोज़ रात को खाना खाने के बाद इसे ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा इचिंग प्रॉब्लम हो या ज़्यादा खुजली हो रही हो तो आप इसके साथ लिवोसेट्रिजिन का टैबलेट यूज कर सकते हैं। सुबह और शाम एक एक गोली दोनों टाइम यूज कर सकते हैं। लिवोसेट्रिजिन आपके होने वाली स्किन में खुजली को रोकता है और खुजली वाले जगह पर जो सूजन रहता है उसे ख़त्म करता है। itraconazole 200 mg का काम है आपके खुजली वाले fungal infection को मारता है और fungal infection को ख़त्म कर देता है, तो आपको खुजली की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये कैप्सूल fungal infection को मारने के लिए बेस्ट काम करता है और जिन लोगों को काफ़ी समय से दांत खाद खुजली की प्रॉब्लम थी वो ठीक हो जाता है इससे, या किसी को fungal infection की प्रॉब्लम थी वो जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि ये किन किन व्यक्ति को नहीं लेना चाहिए। तो जिसको लीवर की प्रॉब्लम हो उसको नहीं लेना चाहिए, जिसको किडनी की प्रॉब्लम है उसको नहीं लेना चाहिए, जिसको हार्ट की प्रॉब्लम है उसको नहीं लेना चाहिए और जिसको फेफड़ों में परेशानी है उसको नहीं लेना चाहिए। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो किसी को अगर उल्टी होने लगी, पेट में दर्द होने लगा, जी मचलाने लगा तो ये कैप्सूल लेना बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। चलते चलते वीडियो के आखिरी में बताना चाहेंगे कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।